महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray PM Modi और भारतीय जनता पार्टी को घेरने चले थे, लेकिन ये दांव उन पर उल्टा ही पड़ गया और अपनी फजीहत करवा बैठे। दरअसल बीबीसी के दफ्तर पर आईटी सर्वे को लेकर के राजनीति जोर पकड़ती हुई दिखाई दे रही है। शिवसेना Uddhav Thackeray गुट की ओर से बीबीसी के दफ्तर पर आईटी के सर्वे की आलोचना किए जाने के बाद BJP ने Uddhav Thackeray सहित विपक्ष पर तीखा हमला बोला है। दरअसल Uddhav Thackeray ने सवाल उठाया था कि ये लोकतंत्र में कैसा व्यवहार है। इसके जवाब में BJP ने उन्हें याद दिलाया कि उनकी अपनी सरकार ने रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क के साथ में क्या किया था। Uddhav Thackeray ने सवाल किया था कि लोकतंत्र की किस परिभाषा में मीडिया के ऑफिस पर छापा मारना ठीक है। इसका मतलब आप यानी कि सरकार जो चाहे कर सकती है, लेकिन हमें आवाज नहीं उठानी है। अगर कोई भी आवाज उठाता है तो सरकार उसे कुचल देगी। सरकार पर Uddhav Thackeray के सवालों पर तीखी प्रतिक्रिया देते हुए BJP ने पूर्व सीएम Uddhav Thackeray को उस समय की याद दिलाई जब वो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। किस तरीके से रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क को सचिन वाजे के जरिए परेशान किया गया था। इस दौरान रिपब्लिक मीडिया नेटवर्क के editor in chief Arnab Goswami को महाराष्ट्र पुलिस ने गिरफ्तार किया था। BJP विधायक राम कदम ने कहा कि अगर कोई सरकारी एजेंसी किसी मीडिया हाउस की तलाशी लेती है तो Uddhav Thackeray जैसे लोग इसे लोकतंत्र पर हमला बताते हैं, लेकिन अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी पर कुछ भी नहीं बोलते। राम कदम ने आगे कहा कि thackeray ने अपने हितों के लिए अर्नब गोस्वामी जैसे साहसी और बहादुर पत्रकार को गिरफ्तार करने के लिए पुलिस अधिकारी का इस्तेमाल किया था। ये कानून का नियम है, जैसे जो है बोओगे वैसा काटोगे। बीबीसी पर आयकर विभाग की कार्रवाई दरअसल जारी है। बीते मंगलवार की सुबह बीबीसी के दिल्ली और मुंबई के ऑफिस पर आईटी की टीम सर्वे लगातार कर रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से जो खबरें निकल करके सामने आ रही हैं उसके मुताबिक सर्वे टैक्स चोरी के आरोप में किया जा रहा है। सर्वे के चलते दिल्ली में बीबीसी के ऑफिस के ऑफिस को दरअसल सीज कर दिया गया है। बीबीसी ऑफिस में कर्मचारियों से भी लगातार पूछताछ जारी है। जानकारी यह भी सामने आई है कि बीबीसी ऑफिस में काम कर रहे कर्मचारियों के फोन भी जब्त कर लिए गए हैं। दफ्तर में किसी को बाहर आने की इजाजत नहीं दी गई है। दिल्ली से लेकर के मुंबई तक दरअसल जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है वो लगातार सर्वे कर रहा है। तो Uddhav Thackeray जो दरअसल चिटकते हुए दिखाई दे रहे थे, जो उन्हें लोकतंत्र पर यह कुठाराघात लग रहा था, उसका पलटवार करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने Uddhav Thackeray को जवाब दिया है कि जब अर्नब गोस्वामी के साथ में जो ज्यादती की गई थी, जो अर्नब गोस्वामी को दरअसल कानून की धज्जियां उड़ाते हुए उन्हें गिरफ्तार किया गया था, तलोजा जेल में डाला गया था, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि तब सुशांत सिंह राजपूत के मामले को लेकर के अर्नब गोस्वामी लगातार Uddhav Thackeray से सवाल जवाब कर रहे थे, लगातार Uddhav Thackeray सरकार को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि Uddhav Thackeray की सरकार थी, वो खुद मुख्यमंत्री थे।
तो BJP ने उन्हें याद दिलाया कि अर्नब के साथ में क्या उन्होंने ज्यादती की थी, ये शायद Uddhav Thackeray भूल गए या फिर जानबूझकर उस पर तो चुप्पी साध करके बैठेंगे, लेकिन बीबीसी पर जो गंभीर आरोप लगे हैं, जो बीबीसी पर कई समय से इस तरीके के आरोप लगते आए हैं और जो अब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जो दरअसल सर्वे जो कर रहा है, जो हेरफेर की बात की जा रही है, उस सर्वे को लेकर के अब विपक्ष दरअसल छाती पीटता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कुल मिलाकर के Uddhav Thackeray जांच एजेंसियों के नाम पर, बीबीसी के ऊपर चल रही कार्रवाई के नाम पर भारतीय जनता पार्टी और PM Modi को घेरने चले थे, लेकिन ये दांव उन पर उल्टा ही पड़ गया और अपनी बुरी फजीहत करवा बैठे। BJP नेता राम कदम ने दरअसल Uddhav Thackeray को उनकी सही जगह दिखाने में जरा भी देर नहीं लगाई। बहरहाल इस पूरे के पूरे मामले पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई बड़ा अपडेट लेकर आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको लगे।